हाई अर्वर्वान मैं आपका दोस्त साहिल सुवागत करता हूँ अपने चनल पे आज आर ये टेक नूज नंबर 109 शुरू करते हैं बड़े बड़े टेक नूज आज मौनिंग में मैंने वीडियो डाल थी रेड्मी के 30 प्रो के बारे में अगर आपने नहीं देखी और अब इस फोन के बारे में इंटरस्टिड हो तो जरूर देखिए काफी कुछ पता चल जाएगा जो ओफिशली कंफर्म हो चुका है तो शुरू करते है हमारे आज की गर्मा गरम टेक नूज तो पहली नूज की बात की जाए तो वही रियल्मी नार्जो जी हाँ रियल्मी नार्जो 10 एंट 10A 26 मार्च को लांच हो रहा है वैसे मैंने कुछ दिन पहले रियल्मी अपने ट्वीटर पे पोस्ट किया था क्या यह हो सकता है रियल्मी 6 ताई जो हील्यो जी एटी वाला प्रोसेसर लांच किया था मायनमार में और अब लग रहा है यह वही होगा एक model होगा Realme 6i, दूसरा Realme 6C3 हो सकता है, जो triple camera के साथ आया था, globally, तो लग रहा है वो ही है, ये 10 से 12000 के पास phone होंगे, तो पहले expectation थी कि भी Poco X2 के killer आएगा, एक नया phone आएगा, मगर ये वो नहीं है, में भी future में आ सकता है, तो देखते हैं 26 मार्च को क्या launch करता है Realme, इस पिचर सामने आई है, देखने में काफी बड़िया लग रहा है, Oreo स्टाइल कैमरा है, तो भी इस बार काफी phone आ रहे है, Oreo स्टाइल कैमरा के साथ, Redmi K30 Pro, अभी Nokia का लाँच हो है recently, कल फोन हो, इसमें भी उसी तरह का camera लग रहा है, कहने ये भी Snapdragon 865 वाले प्रोसेसर के साथ आय 53,000 का phone था और 65W का fast charger काफी बढ़िया था, तो शायद इस बार इस 65 से उपर जा सकते हैं, देखते हैं, एपरल के end तक आने किस के chances हैं, नेक्स न्यूस की बात कीज़े तो Vivo X30 Limited Edition एक चायना में लाँच हुआ है, अलेकसेंडर वांग, इसकी cost रखी है 43,000, ये 5G phone है, जिस नेक्स न्यूस की बात कीज़े तो OPPO की यार, ये OPPO A12, OPPO A12, पास हुआ है IMDA Certificate, और ये कह रहे हैं, ये Media Deck के कोई प्रोसेसर, mostly P35 से equipped होगा, 3GB RAM मिल सकती है, और 4GB RAM मिल सकती है, और ये जल्द ही लाँच होने वाला है, नेक्स न्यूस की बात कीज़े तो Nokia, Nokia 8.3, पह काफी बढ़िया है, मगर प्राइस कुछ जादा ही हाई है, OREO स्टाइल का कैमरा मिलेगा, आपको 6.8 इंच की डिस्पले है, और इसमें मिलेगा आपको Snapdragon 765G, 64 मिलेगा पिक्सल का कैमरा, प्लस 12, प्लस 2, प्लस 2, पैटरी 4500 इमेच की, 18 वाट का चार्जर, मिलेगा साथ म Audio Jack है, और Android 10 के साथ, आता है, कंपनी का कहा है कि हम Android 11 का अपडेट जरूर देंगे, इसमें, कॉस्ट इसकी जो 6GB वेरियंट की है, जो है 600 Euro, जो नियर बोट 46,000 प्लस बनती है, तो Snapdragon 765G, 46,000, Redmi K30 5G, Snapdragon 765G के साथ आ था, सिर्फ 20,000, और इसकी कॉस्ट 46,000, तो भई, मैं जैसे कहता हूँ, सस्ते, वो कर लेते हैं, Nokia जैसे companies, और सोचती है कि हमारी sale क्यों नहीं होती, तो मैं गही कहा सकता हूँ, भई, कौन लेगा इतना मेंगा, फोन जो आ रहा है, Snapdragon 765G के साथ, बाकि यह वाले ले लेते हैं, नेक्स्ट न्यूस की बात कीचा है, Apple, Apple iPad recently launch हुआ है, उसका N22 score सामने आया है, इसमें मिलेगा A12Z नाम का chipset, जो काफी strong लग रहा है, उसका score आया है, 7,12,000, वाउ, कितना जादा, 7,00,000 पे हम N22 score पे पहुँच गए हैं, तो मैं सोच रहा हूँ, जो Apple का A14 Bionic chipset आएगा, उसका score कहां तक जाएगा, गरे 7,00,000 तो इसमें ही आगया A12Z में, तो देखते हैं, क्या score आता है, जब iPhone 12 आता है, नेक्स्ट न्यूस की बात कीजाएं, तो A14 Bionic क्या Geekbench score सामने आया है, सिंगल कोर कह रहे हैं, 1650 के पास, और जो मल्टी कोर है, वो 4,600 के पास, अगर हम Snapdragon 865 वाले processor का अंटर्टू score देखते हैं तो इसका score निर्बर 900 सम्थिंग आता है, तो यह 16,600 हो आ रहे है, तो कितना ज़ादा तेज और कितना ज़ादा स्ट्रॉंग होगा, Apple का यह new processor 5NM चिपसेट पर यह है, तो मैं really excited हूँ, iPhone 12, इस परशेंद मैं इसको लेके review ज़रूर करूँ, नेक्स्ट न्यूस की बात कीज जो देखने में काफी अच्छे लग रहे हैं, इसमें active noise reduction होगी और quality काफी बढ़िया होगी, price Samsung के भी जैसे आपको पता है, थोड़े-बोटे high होते ही होते हैं, next news की बात की जदो Redmi K30 Pro, यहां कुछ आज लिक सामने आई है, कल इस पर एक और वीडियो लाँगा, क्यामरे के 64 Megapixel का Sony वाला यूज किया गया है, तो 8K में recording भी कर सकते हो, तो काफी बढ़िया लग रहा है, price matter करता है, किस price में यह आता है, next और last news की बात की जाए, तो बही, Redmi Tab, जी हां, Redmi का एक टाब आ सकता है, 10.8 इंच का Snapdragon 765G, साथ में मिलेगा आपको single punch hold, 90 Hz का refresh rate, 180 Hz का sampling rate, 64 Megapixel का Sony वाला camera यूज हो सकता है, 20-25,000 इसकी cost होगी, और यह कह रहे हैं, जल्दी launch हो सकता है, शायद अपने Redmi K30 Pro के event में इसके बारे में भी बात हो, तो बही, Redmi का टाब आया तो बहुत ही बढ़िया बात है, मैं काफी देर से सोच रहा हूँ, एक टाब लेने को, iPhone, iPad और Huawei के जो काफी बढ़िया है, मगर बहुत जादा expensive है, मैं सोच रहा है, एक 20,000 के अंडर आ जाए, तो काफी बढ़िया होगा, मगर 25,000 में भी आएगा, तो भी not bad, Snapdragon 765G is a good processor, तो देखते हैं, Redmi कब लाता है, Xiaomi का तो नहीं आ रहा भी कोई, Redmi ही आजए, कमाल हो जाएगी, तो आज की इतना ही जाने से पहले हम देख लेते हैं, हमारी लास्टेक्टी उसका विनर कौन है, तो आज के विनर बने हैं, चीटा रॉक नायर, तो चीटा रॉक नायर जी, आप मुझे Instagram या Twitter पर message कीज़े, और अपना Amazon voucher claim कीज़े, और मेरे बास आगया है Redmi Note 9 Pro, तो इसके बारे आप कुछ पूछना जाते हैं, तो पूछ लीजे, कल इसकी वीडियो आगी, और एक surprise भी हो सकता है, तो मिलते हैं कल, जाहिंद वन्दे मातरम, see you in next video.